रुक रुक के मैं देख रुक रुक के देख बिना प्रेंग जाउनलोड तक अप नागरिक्ता कानून के रूप में किस प्रकार के गुम्रह करने का प्रियास्वा क्या भेद्वाव है इसमें आखिर इस देश का विभाजन की साधार पर हुआ था और विभाजन के कारणों के अंसार पाकिस्तान बांगला देश और अफगानिस्तान में मुसल्मानों पर कोई हमले नहीं हो रहे हैं कोई अत्याचार नहीं ना भारत में हैं ना पाकिस्तान में ना बांगला देश में ना अफगानिस्तान में लेकिन पाकिस्तान अफगानिस्तान और बंगलादेश में हिंदों पर सिक्कों पर जैनियों पर बादों पर पार्शियों पर इसाईयों पर लगाता रत्याचार हो रहे हैं अभी आपने देखा होगा ननकानास साहिब में किस प्रकार का रत्याचार हुआ था कैसे वहाँ पर कतलियाम हुआ था कैसे वहाँ पर कीरतन के कारेकरम को नगर कीरतन के कारेकरम को रोग दिया गया था एक सिक्व नौजुमान की हत्या कर दी गई और ये रोच के किस्से हैं पाकिस्तान के अंदर तो और अगर भारत की सरकार ने उन पीडित और प्रताडित अलप संख्यकों को भारत के अंदर नागरिकता देने का कारे किया है तो फिर इसमें कांग्रेस को इसका स्वागत करना चाहिए था क्योंकि ये कारे 1947 में होना चाहिए था पचास में होना चाहिए था, बावर में होना चाहिए था, ने कॉंग्रेस कर पाई, मोदी जी ने किया, मोदी जी का विनंदन होना चाहिए था, कॉंग्रेस के पाप का परिमार्जन करने का एक तरीका था, लेकिन उन्होंने इस कार्यों को नहीं किया, और आज मोदी जी कर र परिवारों को एक-एक आवास दिया चार करोड परिवारों को बिद्दुत के कनेक्शन और आट करोड परिवारों को रसोई गैस के निसुल को कनेक्शन दिये 12 करोड किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मानी दिये और 50 करोड लोगों को देश की अंदर आईसमान भारत में पांच लाग रुपे की स्वास्त की सुईधा का कवर प्रतिवर्स देने की बिवस्ता की मोदी जी ने तो कहीं किसी के साथ भेदभाव नहीं किया किसी की जाती नहीं पूछी किसी का छेतर किसी की भासा किसी का मत और किसी का मजब नहीं पूछा जब मोदी जी जाती मत मजब के आदार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं कर रहे हैं तो फिर ये आरोप लगाना की नागरिक्ता कानून भेदभाव कर रहा है ये वास्तिविक्ता से कोसों दूर है और भायो बेनों देश को गुमरा करने और भारत की चवी को दुनिया के अंदर धुमिल करने की कुछ सी साजिस का हिस्सा है हम सब इस साजिस को पैचाने